सबसे ज़्यादा कौन से बच्चे परेशान हैं, आपके टीचिंग परीक्षाओं की तैयारी करने वाले या नॉन टीचिंग की? आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दूसरी बात मैं करूंगा कि टीचिंग भर्ती वाले क्यों बच्चे परेशान हैं। एक तो हर स्टेट में लगभग लगभग यही हाल है। हरियाणा में जेबीटी की भर्ती बड़ी मुश्किल से ना के बराबर आई, उत्तर प्रदेश में छः साल से भर्ती आ नहीं रही है, बिहार में एक भर्ती आई बड़े लंबे टाइम बाद और बहुत सारी आई, तो वहाँ कुछ ना कुछ कोर्ट केस, कुछ ना कुछ मामला ये आप देख रहे हैं, ऐसा कुछ चल रहा है। झारखंड में 2016 के बाद से Jtet ही नहीं हुआ है अभी तक। तो ऐसे हालात में टीचर टीचर जो हैं, जो इन युवाओं का भविष्य बनाएंगे, पूरे देश के युवाओं का भविष्य बनाएंगे, उन टीचरों का या भविष्य में बनने वाले टीचरों का खुद का ही भविष्य अंधकार में है। क्या मामला है CTET वर्सेस टेट का, और जो सुप्रीम कोर्ट में केस चला गया है इसमें किसकी जीत हुई है, इसको हम देखते हैं। ये आपने सोशल मीडिया पे देखा होगा कि जिसमें 10 सितंबर की आगे डेट मिली है, अभी जो इसकी होगी 3 सितंबर की आज डेट थी जिसमें कुछ नहीं हुआ। कोर्ट का लगभग मूड ये था कि कोर्ट इसको शायद एडमिट ना करे ऐसा लग रहा था, तो जो अपीलेंट थे उन्होंने कहा कि आप खारिज ना करें, कम से कम इस केस को एक बार सुनवाई करें, इसको एडमिट कर लें। तो इसको एडमिट कर लिया गया और 10 तारीख की टेंटेटिव डेट इसकी दे दी गई। इससे पहले आपको ये जान लेना ज़रूरी है, केस को जानने से पहले, कि केस पैदा क्यों हुआ, इस केस को करने की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि सीधा तो कोई सुप्रीम कोर्ट जाता नहीं है। तो पहले हम चलते हैं हाई कोर्ट की तरफ, क्योंकि हाई कोर्ट में पहले जाना पड़ता है फिर सुप्रीम कोर्ट में। तो हाई कोर्ट में ये केस सबसे पहले कहाँ गया था, तो वो थी Jharkhand high court. Jharkhand high court में एक केस हुआ था। केस ये टीईटी केस इसको कह सकते हैं। ये केस था जो सीटेट उत्तीर्ण करने वाले अभ्यर्थी हैं, उन्होंने भी अपना एक संघ बना लिया है। अभी हालांकि उनको नौकरी नहीं मिली है, उन्होंने इस नाम से संघ बना लिया कि सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी संघ, ठीक है, हमारी एसोसिएशन बना ली। और उसके जो सेक्रेटरी हैं वो है सोनू सुमन, शायद वो भी अगर वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। और सामने दूसरी पार्टी है झारखंड गवर्नमेंट, क्योंकि अगर एक बंदा केस करता है जिसके खिलाफ वो केस करे तो उसको भी कोर्ट की तरफ से सम्मन जाता है, तो फिर उसको केस में उतरना पड़ता है। इन्होंने जैसे ही केस डाला, कोर्ट ने कहा झारखंड गवर्नमेंट को भी आप अपना पक्ष रखो, ये बच्चे नाखुश हैं। तो इसकी रिट पिटीशन नंबर जो थी वो सतासी सत्ताईस पिचासी थी। झारखंड में ये बोले कि लास्ट टेट जो हुआ था वो 2016 में हुआ था, कोई पात्रता परीक्षा। आज 2000 ये 23 की बात है, तो 2023 पिछले साल, सात साल से कोई टेट नहीं हुआ है, ठीक है। झारखंड गवर्नमेंट ने तर्क दिया, इसमें उन्होंने क्या मांगा था, इन्होंने ये मांगा था साथ में कि अगर कोई टेट नहीं हुआ है तो इसकी जगह आप क्या करें, इसकी जगह सीटेट अगर कोई पास है, ठीक है, या कोई और कोई टेट अगर पास है तो उसको क्या कर दें, पात्र कर दें कि चलो भाई ये गवर्नमेंट तो करवा नहीं रही, किसी और का आपने पास कर लिया है तो उसको हम पात्र मानते हैं और वो लग सकता है, और भर्ती भर्ती निकालो यार।
इसमें झारखंड गवर्नमेंट बोली कि झारखंड राज्य एक विशेष राज्य है, उसमें ट्राइबल्स रहते हैं, उसमें जनजातियाँ रहती हैं, उसमें अलग अलग भाषाएँ बोली जाती हैं, उन भाषाओं के बच्चों को समझना पड़ेगा और उसके बाद उनको पढ़ाना पड़ेगा। इसके लिए कोई बंदा सपोज करो दिल्ली में रहने वाला, हरियाणा में रहने वाला, वो सीटेट कर लेता है, या फिर कोई बंदा झारखंड में ही रहता हो, ठीक है, वो बाहर दिल्ली में पढ़ता है, वहाँ से सीटेट कर लेता है, यहाँ की जानकारी नहीं है उसको, तो फिर वो सूटेबल टीचर नहीं होगा। और अगर झारखंड का निवासी है, ठीक है, उसके बाद भी हम कह नहीं सकते सूटेबल टीचर, क्योंकि हमने उसको जांचा नहीं है पात्रता परीक्षा से कि वो भाषा वगैरह ये चीज़ जांच नहीं सकते जो सीटेट में है, ठीक है। सीटेट जो है वो केवीएस, एनवीएस ऐसे जो एग्ज़ाम है सेंट्रल गवर्नमेंट के, उनके लिए है ये टेट, और सभी राज्यों ने अपने अपने टेट निकाल रखे हैं, तो झारखंड का क्यों नहीं होना चाहिए? तो झारखंड का जो टेट होगा ना, वही सही जांच कर पाएगा। सी टेट वगैरह से भाषाई पात्रता की जांच तो नहीं ही हो पाएगी, उन्होंने कहा, क्योंकि विविध भाषाएं हैं। तो कोर्ट बोली झारखंड सरकार को, सी टेट अदर टेट को आप मानोगे नहीं, Jtet आपने करवाना नहीं है, दिख रहा है 2016 से, तो फिर भर्ती कैसे होगी? दूसरे टेट मानेंगे नहीं, खुद हम टेट करवाएंगे नहीं। तो फिर उन्होंने ऑर्डर दिया, ऑर्डर कब दिया? 20 दिसंबर को कड़ाके की सर्दी में 2023 में, कि सीटेट और अदर टेट की बजाय थोड़ा सा ये कर दिया इन्होंने कि अदर टेट तो दूर दराज के भी हो सकते हैं, तो पड़ोसी राज्य तो वैसे ही होते हैं ना, आपके आस पड़ोस के जो बाउंड्री बॉर्डर लगती है तो वहाँ भाषाएं वगैरह वेशभूषा सेम होती है थोड़ी। तो सीटेट क्योंकि सेंटर का है और पड़ोसी राज्य जो है उनका टेट, अगर कोई बंदा पास है, ठीक है, तो उसको आप पात्र मानो, कह दो कि हम इसको पात्र मान रहे हैं और आप भर्ती करो प्लीज, ठीक है। और इसमें कंडीशन डाल दो एक कि अगले तीन साल में हम Jtet करवाएंगे, तीन साल में Jtet करवाएंगे, और जो भी बच्चे नौकरी लगेंगे सी टेट और अदर टेट के बेस पे, उनको वो जे Jtet क्वालिफाई करना पड़ेगा, और क्वालिफाई कर देंगे वो Jtet, इसका मतलब पात्र है, तो फिर क्या दिक्कत है, अच्छे टीचर मिल गए आपको। अब Jtet होगा, वो पास कर दे तो ठीक है, अगर वो फेल कर दे तो नौकरी गई, उस टाइम उन लगे हुए टीचरों को नौकरी से निकाल देना, तो समाधान हो गया, आपको खराब टीचर भी नहीं मिलेंगे, बच्चों को वेट भी नहीं करना पड़ेगा। तो ये समाधान कोर्ट ने, समाधान क्या था, ऑर्डर दे दिया था। अब होता क्या है, सरकार तो मान जाती है, कोर्ट की माननी पड़ती है। मार्च 2024 में सरकार वैकेंसी निकालती है छब्बीस हजार एक, ठीक है। 11 जुलाई को इसका एग्जाम होता है, 18 जुलाई को इसकी आंसर किया जाती है, उसके बाद इसका कुछ नहीं होता, रिजल्ट आ जाता है पेंडिंग में। क्यों? इस पे फिर केस हो गया। अब केस कौन करेगा? देखो, सीटेट पास वाले तो खुश हो गए बच्चे, पर कई बच्चे जो पुराने जमाने में जिन्होंने Jtet किया होगा 2016 में, वो थोड़े से बच्चे हैं बचे हुए, तो उन्होंने सोचा कि अगर सीटेट कैंसिल हो जाए तो हम थोड़े से बच्चे हैं और हम लग जाएंगे आसानी से, कोई कंपटीशन ही नहीं रहेगा। तो उन्होंने क्या किया, एक है प्राइमल कुमार, जैसे आपका यूपी वाली अड़सठ हज़ार पाँच सौ की भर्ती में एक दिवाकर सिंह था ना, जिसने कि उसका बिल्कुल खिचड़ी बना दी भर्ती की, वो ना होता तो वो भर्ती ठीक हो जाती। वैसे ही प्राइमल कुमार सुप्रीम कोर्ट चले गए और इन्होंने क्या किया कि CTET पात्र नहीं होने चाहिए भाई, इसमें Jtet ही पात्र होने चाहिए। मैं प्राइमल कुमार को कोई गलत नहीं बता रहा, हर आदमी को अपना पक्ष रखने का अधिकार है। ये कह रहे हैं कि Jtet सूटेबल है झारखंड के लिए, CTET उसके हिसाब से नहीं है ठीक। पर इसमें कोर्ट ने सही समाधान दिया तो था प्राइमल कुमार को कि CTET वालों को मौका दो, कोई बात नहीं, बाद में Jtet हुआ नहीं तो उसमें CTET पास वालों की गलती क्या है, उन्होंने CTET पास कर लिया, CTET हो रहा है, Jtet हो नहीं रहा हर साल, तो बाद में वो पास कर लेंगे Jtet, क्या दिक्कत है। और अगर पास नहीं करेंगे तो नौकरी से निकाल देना, समाधान दे तो रहे हैं। पर प्राइमल कुमार और कुछ साथियों को ऐसा लगता है कि अभी जो है हो सकता है उनका नंबर ना आए इसमें, ठीक है, और उसमें CTET वाले बच्चों का नंबर आ जाए, कल को Jtet हुआ तो ये बच्चे पढ़ के Jtet भी क्लियर कर लेंगे, और क्लियर ना भी कर पाए ये बच्चे अगर निकल भी गए तो भर्ती दोबारा निकलेगी तो दोबारा नए बच्चे और आ जाएंगे, तुम रह जाओगे। तो इनको ऐसा लगता है CTET वालों को बाहर कर दें, कंपटीशन कम कर दें, ये अपना लालच सोच रहे हैं। CTET वाले अपना लालच सोच रहे हैं, वो कहते हैं कि भाई भर्ती हो ठीक ठाक से, जो भी है ऐसा निकलना चाहिए। पर इस केस में ये कहा गया है कि प्रक्रिया चलती रहे। इन्होंने कहा कि इसमें रिजल्ट ना निकाली जाए, भर्ती को कैंसिल मत करो, क्योंकि इनको ये भी लालच है कि हम लगे भी रहें, ठीक है ना, भर्ती कैंसिल ना हो जानी चाहिए कहीं, एक बार रिजल्ट रोक दो, ठीक है, और आप Jtet को क्वालिफाई करो और फिर इसके बाद निकाल दो, ऐसा ये केस है। अब 3 सितंबर 2024 को केस लिस्ट हुआ। एक इसमें पार्टी है झारखंड गवर्नमेंट, एक इसमें पार्टी है CTET की टीम, जो कहते हैं कि CTET जो है CTET की तरफ से लड़ रहे हैं कि CTET को पात्र माना जाए, और एक है इसमें प्राइमल कुमार जो कह रहे हैं सिर्फ Jtet को ही पात्र माना जाए। तो यहाँ पे कई बार दो पार्टी होती है या तीन तीन पार्टी हो रखी है। इसमें सरकार किसके साथ है? ऑब्वियस है, सरकार ने कोर्ट का डिसीजन माना था और जो एडवर्टाइजमेंट निकाली थी ना 2024 में मार्च में, उसमें उन्होंने कहा था कि Jtet हो, CTET हो या अदर टेट हो, ऐसा उन्होंने कंडीशन मानी थी। तो अब ये दो एक साथ है, ये अकेली पार्टी, तो इसमें जो पक्ष हल्का जो लग रहा है मुझे वो Jtet वालों का लग रहा है। क्यों? क्योंकि झारखंड हाई कोर्ट ने बहुत सोच समझ के निर्णय दिया था कि भर्ती लेट ना हो, और Jtet पहले हुआ भी नहीं है, तो इसलिए उम्मीद ऐसी लग रही है कि CTET वालों की जीत इसमें ज़्यादा लग रही है। अब एक मामला और है, बिहार हाई कोर्ट में भी एक केस चल रहा है जिसमें कह रहे हैं कि CTET पास वाले टीचर रद्द हो। वहां भी क्या हुआ, बिहार टेट करवाया नहीं, एकदम थोक में भर्तियां निकाली, बच्चे मिल ही नहीं रहे Btet वाले, तो बोला कि कोई बात नहीं, जो CTET पास है वो भर दो, और अदर स्टेट के बहुत सारे बच्चे CTET पास वाले लगने लग गए। अब जो थोड़े बहुत बच्चे बिहार टेट वाले थे उन्होंने ऑब्जेक्शन कर दिया, वहां जाके बोला कि CTET वाले भर्ती क्यों हो रहे हैं, झारखंड की तरह यहाँ भी क्या होना चाहिए कि यहाँ बिहार टेट होना चाहिए, तो Btet योग्य हैं सिर्फ वो लगे, और जो पहले से लग गए उनका क्या करें, लाखों भर्तियां हो चुकी हैं, वो हट जाने चाहिए। अब उन पर और तलवार लटक गई है, समस्या और हो गई है, ये कोर्ट के कारण भर्तियां लटक रही हैं। अब इसमें होगा क्या, आप बच्चे बताओ कि इसमें CTET की जीत होगी या Jtet वालों की जीत होगी, आपको ये बताना है। और दूसरा, ऐसे ही अपडेट्स आपको Mannu Rathee चैनल पे मिलते रहें, इसके लिए आपने करना क्या है, ये Mannu Rathee यूट्यूब चैनल है, यहाँ पे ये इस लिंक को देख लें, व्हाट्सएप चैनल, टेलीग्राम चैनल, यहाँ चैनल पे ही मिल जाएंगे और उससे हमें ज्वाइन कर सकते हैं। ताज़ा अपडेट आपको व्हाट्सएप पे भी मिलते रहेंगे। All the best.